मित्रों, नमस्कार। आप लोगों की सेवा में, आप किसान भाइयों की, देश के शुभ चिंतकों की सेवा में मैं फिर से एक नई वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। खरपतवार को कैसे नियंत्रण करें? देखिए, मेरे सामने युवा, वृद्ध, वयस्क, अनुभवी सज्जन खड़े हैं। मित्रों, जानते हैं और बताते हैं, आप सभी की जिज्ञासा को पूरी करते हैं। मित्रों, जो आप ये गोबर का ढेर देख रहे हैं, अक्सर इसको राजस्थान में उकड़ी कहा जाता है। देखिए मित्रों, यह खुले में पड़ी है। मैं सामने खड़े सभी युवा साथियों से, अनुभवी सज्जनों से कहना चाहता हूँ, पहले आप तो इसको किसी गड्ढे के अंदर बनाओ, ताकि इसकी जो पौष्टिकता है, इसकी जो अवयव है, इसके जो तत्व, इसके जो खनिज लवण है, वो बने के बने रहे। यह धूप में डालने से क्या होता है, धूप से ये सूख जाता है और अपने खेत में असर नहीं करता है। मित्रों, कुछ इसको नई विधि से करते हैं। तो देखिए मित्रों, देखिए सज्जनों, यह जो आप गोबर का ढेर देख रहे हैं, अगर इस अवस्था में पड़ा है, इसको अगर आपको दो महीने बाद खेत में देना है तो आप इसको किसी भी साधन के द्वारा, किसी भी औजार के द्वारा, आप स्वयं फावड़े द्वारा इसको ऊपर नीचे कर दीजिए, नया पुराना सब मिक्स कर दीजिए, थोड़ा लंबा कर दीजिए। लंबा करने के बाद आप इसके अंदर जीवामृत डाल सकते हैं, घर पे बनाया डब्ल्यूडीसी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, जब खाद को आप गीला करेंगे तो उसके अंदर जो पानी आएगा, जो अर्क निकलेगा, वो फसल के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो मित्रों, आप जो किसान मित्र जो सामने खड़े हैं, इन सभी से मेरा अनुरोध है कि आप उकड़ी को किस तरह कंपोस्टित करें। आप इसको पानी डालकर गीला कर दें, फिर प्लास्टिक का पाल डालकर इसको पूर्ण रूप से ढक दें दो महीने के लिए। क्या होगा, जो गोबर के ढेर की जो गर्मी है, वो गर्मी से वो वाष्पीकरण होगा, भाप बनेगी और ऊपर लगा जो प्लास्टिक है वो वापस नीचे की ओर आएगा और पूरे उकड़ी के अंदर वो नमी दौड़ेगी। मित्रों, बहुत ही बढ़िया कारगर खरपतवार नाशक चीज़ बनेगी, जो भैंस, गाय, किसी भी जानवर द्वारा आहार किया गया बीज जो गोबर के साथ साबुत निकल जाता है, वो इस उकड़ी के अंदर जब आप इसको प्लास्टिक से ढककर रखेंगे वो जल जाएगा। ये अपने को दो महीने तक करके रखना है। और जो आप इस गोबर को खेत में डालेंगे तो खेत में गीला गोबर अच्छा रहता है, फ़ायदा अच्छा करता है। देखिए मित्रों, सामने दो तीन सरसों के पौधे मुझे दिख रहे हैं। पौधे दूर है लेकिन मुझे मधुमक्खियाँ इसके ऊपर बहुत दिख रही है। ये प्राकृतिक गुणों से भरपूर ये जो सरसों है, इधर मैं आपको दिखा देता हूँ। गेहूँ की फसल में स्प्रिंकलर चल रहे हैं।
ये सरसों की खेती है। किसान मित्र रसायन से मुक्ति चाहते हैं। देशवासियों, आप अगर कमेंट करके मेरा मनोबल बढ़ाएँगे इन किसानों के साथ तो मैं अगली मीटिंग में इनको बताऊँगा। आपके द्वारा वीडियो जो बनाया गया, मेरा सपोर्ट किन किन भारतवासियों ने किया। मित्रों, किसान भाइयों तो जानते हैं, अब आप इसको दो महीने तक रख दीजिए और ये धूप से जले नहीं, इसके लिए अपने यहाँ खींप होता है, जिसकी अपन झोंपड़ी बनाते हैं, वो खींप ऊपर डाल दें, जिसको खींपड़ा कहते हैं अपन आम भाषा में, वो इसके ऊपर डाल दे ताकि कोई जानवर उसको फोड़े नहीं, कुत्ता बिल्ली उसके ऊपर चढ़े नहीं और वो सुरक्षित रहे। ऊपर से छांव रहेगी तो जलेगा नहीं, नहीं तो अंदर की जलन और बाहर की जलन, चमड़ी फट जाती है। उसी तरह ये प्लास्टिक का पाल आप जो करते हैं वो सुरक्षित रहना चाहिए। दो महीने बाद आप इसको जब निकाल के देखेंगे तो एकदम भुरभुरा, जैसे अपन बाजरे का लड्डू बनाते हैं या दाल बाटी का जो चूरमा करते हैं उस तरह ये हो जाएगा। आप खेत में डालने के बाद आप इसको खेत में खुला ना छोड़े ज़्यादा समय के लिए, क्योंकि इसके अंदर जो सूक्ष्म पोषक तत्व जो बनते हैं, नाइट्रोजन, प्रोटीन, पोटास, एनपीके, जितने भी 16, 17, 18 तत्व जो बनते हैं वो पूर्ण रूप से बन जाएँगे। मित्रों, आप इस विधि को अपनाइए और इस विधि को अपनाने के लिए आप अपना मत दीजिए। आप इस विधि को अपनाएँगे जी। देखिए मित्रों, मैं अब थोड़ा आपसे परिचय ले लेता हूँ। आपका नाम?
पप्पूराम।
आपका नाम?
पप्पूराम।
पप्पू राम जी। जो आज का वीडियो मैं बना रहा हूँ, इसमें जो गुर सीखे, जो नुस्खे सीखे, इससे आपको क्या लगा?
अच्छा फायदा
इससे आपको फायदा लगा। आपका परिचय?
मांगीलाल।
मांगीलाल जी, जो आज आपने मुझे यहाँ बुलाकर मेरा जो समय लिया, मैं कृतज्ञ हूँ देशवासियों। और मेरा मनोबल ये किसान मित्र बहुत बढ़ा रहे हैं और मुझे यह दावे के साथ कह रहे हैं, अगली बार आपको पंद्रह दिन पहले कपास की बिजाई के दिनों के पंद्रह दिन पहले आकर विधियाँ बतानी है, किस विधि से नेचुरल फार्मिंग के लिए हमें कपास का उत्पादन लेना है। तो आप जैविक खेती को लेकर दो शब्द क्या कहेंगे मेरे लिए या देश के किसानों के लिए? करना चाहिए
जी, करना चाहिए जैविक खेती।
जैविक खेती करना चाहिए। चलो मित्रों, आगे बढ़ते हैं। आगे सज्जन जो खड़े हैं, आपका नाम?
जगदीश।
जगदीश जी, आज इस गोबर के ढेर की मैंने इसका विधि जो बताया है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
बहुत बढ़िया है, अच्छा तरीका, बहुत ही अच्छा।
अच्छा तरीका है जी। आज जो मेरी मीटिंग आपसे हुई उसमें आपको संतुष्टि मिली या नहीं मिली?
बहुत बढ़िया, हमारा दिल खुश हो गया।
बहुत अच्छी संतुष्टि मिली, खुश हो गए। चलो आगे बढ़ते हैं। आप अनुभवी सज्जन खड़े हैं, मुकना राम जी, और ये फार्म आपका ही है और हम यहाँ आए हैं।
मुकना राम फौजी।
आप कहिए किसानों के लिए, देशवासियों के लिए दो शब्द, क्या करना चाहिए जैविक खेती करनी?
जो आप जैविक खेती करना चाहते हैं हमको बहुत ही मतलब ये फ़ायदा हानिकार है नहीं है मतलब अच्छी के
अच्छी लगी। फ़ायदेमंद है।
जैविक खेती फायदेमंद है।
फ़ायदेमंद है।
जो आज आपने एक छोटे से बच्चे से जो सीखा, इसके बारे में दो शब्द कहिए।
बहुत बहुत बढ़िया है।
बहुत बढ़िया जानकारी मिली जी। आप अनुभवी हैं जी, आप बताइए अपना नाम।
मामराज।
मामराज।
मामराज जी, जैविक खेती करनी चाहिए? करनी चाहिए? आप बताइए, जैविक खेती करनी चाहिए या रासायनिक खेती करनी चाहिए?
जैविक खेती करनी चाहिए सब देसी चीज अपनानी चाहिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। देश के युवा मित्रों, देश के कर्णधारों, देखिए मेरा सपना, मैं पूरे भारत को, राजस्थान को ही नहीं, मेरे घर को ही नहीं, मेरे खेत को ही नहीं, मैं पूरे भारत को आप लोगों के सहयोग से रसायन मुक्त देखना चाहता हूं। तो क्या आप यह प्रतिज्ञा कर सकते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल। हम आपके साथ रहेंगे सहयोग करेंगे अच्छी तरह।
बिल्कुल। देशवासियों देखिए, ये मेरे राजस्थान के, ये सूरवीरों की धरती, ये महाराणा प्रताप की धरती, ये तपस्वियों की धरती पे आज ये प्रण कर रहे हैं कि आज के बाद हम रसायन को धीरे-धीरे कम करेंगे। और ये तीन सौ तिरसठ की धरती, जी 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 जी।
ये तीन सौ तिरसठ की धरती शहीद हुए उसकी धरती
और अपने अक्सर अक्सर राजस्थान के सैनिक पूरे भारत में और सबसे ज़्यादा जाट मित्र जो युवा मेरे देश की सरहदों की रक्षा करते हैं, मैं राजू राम राठौड़ उनको सलाम करता हूं।
वो आपके बिलाड़ा में ही हुए।
और उनमें ही जो आप बीच में खड़े हैं मोटी मूछों वाले मुकना राम जी, आप रिटायर फौजी हैं और आज एक छोटे बच्चे को इतने दिल में जगह देकर जो आप मेरा मनोबल बढ़ाया, इसके लिए मैं बहुत कृतज्ञ हूँ।
मुकराराम फौजी रिटायरमेंट।
किसान साथियों, इन मित्रों के लिए आप अपना कमेंट ज़रूर दीजिए। धन्यवाद। एक नए वीडियो के साथ मैं आपके साथ फिर से हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों। आज का वीडियो बस इतना ही। ज़रूर कमेंट करें, शेयर करें, अपनी राय लिखें। मेरे बदलते परिवेश, बदलते राजस्थान और मेरे सपने के बारे में। धन्यवाद मित्रों।